क्या कभी आपने इस तरह के लंच बॉक्स में कपड़े सुखाए हैं फ्रेंड? अगर नहीं सुखाए हैं तो बने रहिएगा वीडियो में, आज मैं सुखाने जा रही हूँ। और देखिए ये जो लंच बॉक्स होते हैं ना, मतलब ऐसे होते हैं कि सबके घरों में मिल ही जाते हैं, पुराने से हो जाते हैं तो बच्चे भी साफ मना कर देते हैं इनमें खाना ले जाने से, तो ये रखे रहते हैं घरों में या फिर हम फेंक देते हैं। तो आपके पास कोई पुराना लंच बॉक्स है तो वो ले लीजिएगा, अगर नहीं है आपके पास कोई लंच बॉक्स तो देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ, ये जो हमारे घरों में इस तरीके के ये कंटेनर होते हैं ना, ये आते रहते हैं, कभी तो मिठाई में या फिर ऑनलाइन खाना मंगाते हैं हम उसमें आ जाते हैं, या मतलब किसी भी चीज़ में आ जाते हैं, तो आपने ले लेने हैं। अब आपको करना क्या है वो मैं आगे आपको वीडियो में बताऊंगी और बना के भी दिखाने वाली हूँ कि कैसे हम इससे यूज करेंगे कपड़े सुखाने में। तो यहाँ पर देखिए मैं एक कंटेनर ले लेती हूँ ये वाला। वैसे आप लंच बॉक्स भी ले सकते हैं, लेकिन मुझे लगता है कि सबके पास अगर लंच बॉक्स नहीं होगा तो फिर वो इस तरीके से बना सकते हैं जैसे मैं अभी आपको बना के दिखाने वाली। तो इसे मैं हटा देती हूँ, आप इससे भी बना सकते हैं सेम प्रोसेस के द्वारा। तो यहाँ पर एक कंटेनर मैं अभी ले लेती हूँ। अब हम करेंगे क्या फ्रेंड, ये जो हमने कंटेनर लिया है इस पे लगाएंगे हम निशान। हाँ फ्रेंड, एक बार आप इसे बना लेंगे ना तो आप इसे मतलब कि सालों साल यूज कर पाएंगे। ये गर्मी सर्दी बरसात हर मौसम में आपके काम आएगा और बहुत ही बढ़िया सा ऑर्गेनाइजर आपका बनके तैयार हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड, मैं इसमें निशान लगा दे रही हूँ, तो मैं इसमें आठ निशान लगा रही हूँ। तो अगर आपका मतलब ज़्यादा मन है इसमें लगाने का तो ज़्यादा लगा लीजिएगा, क्योंकि जहाँ पर हमने निशान लगाने हैं वहीं पर हमें इसमें हॉल भी करने होंगे। तो अगर आपको ज़्यादा कपड़े सुखाने हैं तो आप इसमें ज़्यादा छेद कर लीजिए, यानी कि निशान लगाने के बाद हॉल कर लीजिए। तो यहाँ पर अब इसके बेस की बारी आती है, तो इसके बेस में भी हमें हॉल बनाने होंगे। तो यहाँ पर मैं निशान लगा लेती हूँ पहले, ताकि मुझे आइडिया रहे कि मुझे यहाँ यहाँ पर इसमें छेद करने हैं। तो बहुत ही आसान सा तरीका है इसे बनाने का, आप मिनटों में इसे बना के तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड, एक टिप्स और शेयर कर देती हूँ आपके साथ बीच में मैं। अक्सर होता है क्या लाइट भाग जाती है और हम मोमबत्ती को डायरेक्ट जलाने के बाद फर्श पे रख देते हैं, जिससे कि इसका मोम पिघल कर फर्श पे ही फैलता है और वो बाद में सही से छूटता भी नहीं है, निशान पड़ जाते हैं और हम उसे दोबारा यूज भी नहीं कर पाते हैं। तो आपके घर में कोई दिया तो रखा ही होगा पुराना, तो वो आप ले लीजिएगा और उसी दिए के अंदर फिर आप इस मोमबत्ती को लगा के रखिएगा। इससे फ़ायदा आपको ही होने वाला है। एक तो आप इसके मोम को दोबारा से यूज कर पाएंगे क्योंकि सारा मोम दिए में इकट्ठा हो जाएगा और नीचे फर्श पे भी नहीं लगेगा, तो आपको ज़्यादा क्लीनिंग करने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। और इस मोमबत्ती को आप एक जगह से दूसरी जगह पर आराम से उठा कर ले जा सकते हैं जलाने के लिए। आशा करती हूँ ये वाला टॉपिक भी आपको पसंद आया होगा। तो चलिए फ्रेंड, बढ़ते हैं अपनी वीडियो की तरफ जो हम बनाने जा रहे हैं ऑर्गेनाइजर। तो ये मैंने ले लिया है यहाँ पर बच्चों के ड्राइंग बॉक्स में आता है ना ये प्रकार, तो यही मैंने ले ली है। अब इसी की सहायता से मैं इसमें हॉल करने वाली हूँ। तो अगर आपके पास ये नहीं है तो कोई पेचकस होगा, कील होगी या कोई भी ऐसी चीज़ होगी, तार वगैरह, जिसे गर्म करने के बाद आप इसमें होल कर लें। तो मैं इससे होल कर लेती हूँ और बेस में चार होल मैंने करने हैं और ये नीचे साइड में किनारे में इसे आप अपने मन के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। आप सभी से रिक्वेस्ट है फ्रेंड, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, क्योंकि ऐसी हेल्पफुल वीडियो मैं डेली अपने चैनल पर आपके लिए लेकर आती रहती हूँ। घंटी को दबाना बिल्कुल ना भूलेगा। घंटी को जब आप दबा देंगे, ऑल पर सेट कर देंगे तो मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगी। अब हमें यहाँ पर चाहिए होगी एक डोरी। तो यहाँ पर मैंने डोरी ले ली है, यानी कि डोरी आपको मजबूत ही लेनी पड़ेगी। जैसे ऊन होती है पुरानी तो आप वो ले सकते हैं। फिर अगर कपड़ा है आपके पास जैसे दुपट्टा, तो उसमें से भी आप डोरी बना सकते हैं, फाड़ सकते हैं दुपट्टे किनारे को, लेकिन मजबूत ही लेना पड़ेगा आपको। अब ये बहुत ही मजबूत धागा है, रेशम का है, तो ईजिली ये टूटता नहीं है। अब हम करेंगे क्या, इसके बेस में सबसे पहले हम इस धागे को सेट करने वाले हैं। तो हॉल मैंने थोड़े छोटे किए हैं, तो इस तरीके से मैं डाल लेती हूँ। देखिए जैसे मैं आपको डाल के दिखा रही हूँ। अगर आप हॉल बड़े करेंगे तो आपको किसी भी चीज़ की सहायता की ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है, आप इजीली डाल पाएंगे। तो मैंने ये प्रकार ली हुई है अभी हाथ में, इसी की सहायता से मैं इस धागे को हॉल के अंदर से पास कर रही हूँ और इसे बना रही हूँ। अब देखिए फ्रेंड, थोड़ा सा हाथ से आप इसे दबा के देख लीजिएगा, क्योंकि इसमें बिल्कुल नीचे ऊपर ये इसका हिस्सा नहीं होना चाहिए, धागे चारों के चारों बराबर आपने रखने हैं। फिर आप इसमें एक पक्का नोट लगा दीजिए ऊपर की तरफ। ये देखिए इस तरीके से अब ये बैलेंस में रहेगा। अब बांधेंगे हम इसकी किनारे में ये डोरी। तो इन डोरियों को आप कट कर लीजिएगा, लेकिन आपने नाप के कट करनी है, थोड़ा सा अच्छा लगेगा। छोटी बड़ी भी हो जाएगी तो नो टेंशन, कपड़े ही तो सुखाने हैं, कौन से हमें इसे मतलब कि कुछ प्रतियोगिता में ले जाना है। तो आप छोटी बड़ी अपने हिसाब से रख सकते हैं। मैंने जितनी छोटी बड़ी लेनी थी उतनी मैंने कट कर ली है। तो यहाँ पर मैंने आठ हॉल किए थे, इसमें मैंने आपको बताया था, और आठ ही मैंने इसमें डोरी ले ली हैं। अब इन्हीं सभी डोरियों को मैं हॉल के अंदर से बांध लूँगी। तो देखिए बनाने में ही आपको थोड़ा सा वक्त लगेगा, लेकिन जब आप इसे सालों साल तक यूज करेंगे तो आपको बहुत ही फ़ायदा होने वाला है। हर मौसम में ये ऑर्गेनाइज़र आपका काम आने वाला है। ये देखिए फ्रेंड, इस तरीके से आप बना लीजिएगा। और ये तो आपको समझ में भी आ रहा होगा कितना आसान है ना बनाना, और घर में पड़ी हुई बेकार की चीज़ों से ही आप इस यूजफुल चीज़ को बना के तैयार कर भी लेंगे। तो यहाँ पर ये मैंने रस्सियाँ तो इसमें बांधी, यानी कि डोरी मैंने बांध दी है। अब हम करेंगे क्या वो भी मैं आपको बताती हूँ।
तो जितनी मैंने इसमें डोरी बांधी है उतनी मैंने इसमें एक क्लोथ क्लिप ले ली है। अब इन क्लोथ क्लिप में हम बांधेंगे इन रस्सियों को। तो इसमें जो तार होता है ना, उसी तार में मैं इन डोरियों को बांध लेती हूँ। तो है ना कितना आसान फ्रेंड, आप इसे बना भी लेंगे। और देखिए इसमें एक भी रुपया हमारा खर्च नहीं हुआ है, जो भी हमारे घर में सामान पड़ा रहता है वो ही हम इसमें यूज करने वाले हैं। और इसे बनाने के बाद आपको ही फ़ायदा होने वाला है और जिनके घरों में छोटे बच्चे होते हैं उनके लिए तो ये बहुत ही यूजफुल होने वाला है। अगर हम इसी तरीके के ऑर्गेनाइज़र बाज़ार से ख़रीदते हैं तो काफ़ी महंगे भी मिलते हैं, हमें पैसे भी देने पड़ते हैं और गारंटी नहीं होती है कि वो भी लॉन्ग टाइम तक चले। लेकिन जो चीज़ हम अपने हाथ से घर में खुद से बनाते हैं तो मजबूती के साथ बनाते हैं और वो बहुत समय तक यूज भी कर लेते हैं, क्योंकि वो मजबूती के साथ बनती है तो लंबे समय तक चलती भी है। तो यहाँ पर मैंने हर एक डोरी के अंदर ये चुटकी सेट कर ली है। ये लीजिए फ्रेंड, बन गया हमारा बहुत ही प्यारा सा एक झूमर टाइप में clothes stend. अब हमें यहाँ पर एक एस हुक चाहिए होगा, क्योंकि इसे हम इसमें सेट करेंगे टांगने के लिए। तो इसे आप अपनी बालकनी में, बरामदे में, रूम में कहीं पर भी टांग सकते हैं। ये आप अच्छे से यूज कर पाएंगे और कहीं पर भी इसे लटका सकते हैं। तो देखिए इस तरीके के जो कपड़े होते हैं छोटे बच्चों के, वो तो बहुत ही ज़्यादा हमें मतलब कि केयरफुली रखने पड़ते हैं और सुखाने भी पड़ते हैं सर्दियों में, क्योंकि सर्दियों में तो धूप नहीं निकलती है, कपड़े इजीली सूखते नहीं और हमें परेशानी हो जाती है। आप एक क्लोथ क्लिप में एक कपड़ा भी टांग सकते हैं और दो कपड़े भी टांग सकते हैं। आपको मतलब कि जैसे भी सुविधा लगे आप इसे ऐसे यूज कर लीजिए, कोई भी परेशानी आपको नहीं होने वाली है। बल्कि आपको ये फ़ायदा होने वाला है कि आप इसे कहीं पे भी टांग सकते हैं, जैसे कि आप शाम को नीचे से घर में टांग सकते हैं या फिर सुबह छत पर भी ले जाकर इसे टांग सकते हैं, जैसे धूप निकलती है। तो ये बहुत ही अच्छा सा आपका ऑर्गेनाइज़र बन जाएगा और आपके ढेर सारे कपड़े इसी के अंदर सूख जाएंगे। और देखिए जिनके घरों में छोटे बच्चे होते हैं ना, उनके लिए तो बहुत ही बेस्ट होने वाला है। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड, ये बनाकर मैंने रेडी कर लिया है और इसे मैं आपको टांग कर भी दिखाऊंगी कि ये टंगने के बाद कैसा लगता है। इसमें आप और कपड़े भी टांग सकते थे। तो यहाँ पर देखिए मैंने टांग भी दिया है फ्रेंड, और मैं आपको यहाँ पर हेलो भी बोल रही हूँ। तो ये देखिए इस तरीके से आप टोपी, सॉक्स या स्वेटर छोटे जैसे होते हैं ना बच्चों के, वो सब इसमें सुखा सकते हैं और एक दो कपड़ा आप इसमें ऊपर भी रख सकते हैं। आशा करती हूँ आज की वीडियो आपको पसंद ज़रूर आई होगी। फिर मिलूंगी एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।